हेलो वाइज मेरे नमें साजी सैफी और मेरे चैनल गॉइप किलिक में मैं आप सभी का तही दिल से वाइलकम करता हूँ दोस्तों यहां hard disk कोई भी हो सकती है 500GB की भी हो सकती है या 2TB की भी हो सकती है वो सबी work करेगी इस trick के जरिए तो चालिए दोस्तों video को शुकरते हैं और देखते हैं कि हम ये काम किस तरह से कर सकते हैं तो जैसा कि दूस्तों आप यहाँ और से देखें, यहाँ फिलाल मेरे पास यहाँ 1 Tb Hard X के जो की WD की है, चलीएखर मैं आपको दिखा देता हूँ कि यह किस तरह की Hard X के है, और इसके अंदर आपको पोर्ड है वो किस तरह की देखने को मिल जाता है. चलिए दोस्तों आप बात कर लेते हैं यहां पर किस चीज़ की और जरुवत होगी तो इसके लिए आपको सिंपली एक OTG के वल की जरुवत होगी चलिए खरह यहां इसको भी साइड में रख देते हैं और जैसा कि दोस्तों आप यहां को और से देखें मेरे Realme 3 Pro के अंदर यूज़ करने वाला हूँ दोस्तों आप इस ट्रिक के जरीए किसी भी Realme के फॉन्स के अंदर हार डिस्क को यूज़ कर सकते हैं यह फिलाल आप हम देख लेते हैं कि हमें फॉन्स के अंदर क्या क्या चीज़ की जरुवत होगी तो जैसा कि दोस्तों आप यहां और सा देखें मेरे Realme 3 Pro की Home Screen पर यहां आपको दो सॉफ्ट्वेर दिखाई देंगे जो आप बात कर लेते हैं नेक्श श्टैक वी तो नेक्श श्टैक में आपको Simply करना क्या है आपको हार डिस्क से data cable को connect करना है यानि कि जो हार डिस्क के साथ जो data cable आई है simply आपको उसे एक तरफ से hard disk के अंदर लगाना है and उसके बाद आपको दूसरी साइड इसको dot otg cable के से connect करना है and जब दोस्तों आप इसको dot otg cable से connect कर लेते हैं तो simply आपको करना क्या है आपको इस dot otg cable को अपने phone से simply connect कर देना है तो जैसा कि दोस्तों आप इसको अपने phone से connect कर दिया है और phone से connect करने के बाद simply आपको करने क्या है आप गौर से देख़ें तो यहां पर आपको यहां एक light blink करती हुई दिखाई देगी अगर दोस्तों यहां light अगर blink नहीं करती है यादि कि अगर आपके hard disc, आपके phone के अंदर insert नहीं होती है तो simply आपको करने क्या है आपको अपने realme Fonts की settings में आना है and settings में आने के बाद simply आपको करना क्या है, आपको नीचे scroll करना है और उसके बाद की Er快 E situação si you will only have more settings. easiest at net you will cancel and confirm. और उसके बाद में आपको Scar samp OTG का जो function है वो work करना, start कर देगा, अब simply आपको back आना है, और back आने के बाद आपको जो पहले वाला software है, EXFAT के नाम से जो आपको show हो रहा है, simply आपको करना क्या है, इसको select करना है, और जैसी दोस्तों आप इसको open करते हैं, तो simply आपको करना क्या है, यहाँ इसको right click करना है, उसके बाद यहाँ से okay पर click कर देना, यानि कि इसको permission देनी है, और जैसा कि आप यहाँ गौर से देखें, जो हमारी hard disk है, वो हमारे phone के अंदर show हो चुकी है, अब आपको simply करना क्या है, यहाँ पहले option आप गौर से देखें, तो एक open का option आपको देखने को मिलता है, और उस इसको बनाया हुआ है, इसकी वजा से यह 609.8GB के hard disk को शो कर रहा है, और एक partition में ने इसका log किया हुआ है, तो इसलिए यहाँ पर यह show नहीं हो रहा, लेकिन आपके hard disk की episode जितनी है, वो पूरी आपको show होगी, और आपको simply करना क्या है, यहाँ पर आपको open पे click करना है, औ इसका log को कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा, यहाँ इसका home page जो है कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलेगा, तो जैसा कि दोस्तों आप यहाँ गवर से देखें, यहाँ पर आपको एक उप्शन मिल जाता है, बॉटम में, तो simply करना क्या है, इसकी पर क्लिक करना है, यहाँ आपको अपको आपको प्नीक होगी, तो दोस्तों यहाँ पर यहाँ जो हार्ड़ीसका जो चो डटा है, मेरा हुर्थिस्क के अंदब है gigabytes के और शार और छे सो जैसा कि आप ग कि सेह ने की प्शन में होती। यहाँ समझ में आरहा होगा, कि यह मेरी हईय काहँ चल हम यहां से कोई भी एक फाइल को सेलेक्ट कर लेते हैं चली दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से आपको कॉपी करना है तो दोस्तों आपको जिस फाइल को भी कॉपी करना है सिंप्ली आपको करना क्या है उसको प्रेस करके रखते हैं तो यहां आपको सिंप्ल move and send via bluetooth का एक option देखने को मिलेगा तो simply आपको इससे select करना है और जैसी इसको आप select करते हैं तो यहां आपको double arrow का symbol देखने को मिलेगा तो simply आप चाहें तो यहां से जो destination है उसको set कर सकते हैं कि आपको कहां copy करना है बड़ यहां मैं फिलाला भी normal default रहने देता हूँ अकर आप default रहने देते हैं तो आपका internal storage का जो download का folder है आपका उसी के अंदर यह copy या move हो जाएगा तो चलिए मैं simply इसको यहां से copy कर लेता हूँ और जैसा कि दोस्तों आप यहां और से देखें जो हमारा जो song से यह copy हो चुका है हमारी जो file है वो यहां आई चुकी है निकि एक video song था चलिए दोस्तों आप बात कर लेते हैं कि किस तरह से हम internal storage से या hd card से hard disk के अंदर किसी भी data को copy कर सकते हैं तो simply चलिए हम यहां home page पर चलते हैं और home page पर जाने के बाद चलिए हम internal storage से कोई भी data एक copy करते हैं hard disk के अंदर तो चलिए मैं यहां से कोई भी data select कर लेता हूं जैसा कि दोस्तों आप यहां गौर से देखें चलिए मैं आपको एक file और दिखा देता हूं जो कि हमने hard disk से copy की थी internal storage के अंदर तो यहां पर हमारा एक song था जो कि यहां copy हो चुका है चलिए अब यहां internal storage से hard disk के अंदर हम किसी भी data को copy करते हैं तो चलिए यहां पर फिलाल हम appdoid की जो application है इसको install करते हैं तो sorry copy करते हैं तो simply आपको करना क्या है यहां पर इसको select करना है और जैसी दोस्तों आप इससे select करते हैं तो simply आपको back आना है और back आने के बाद यहां पर आपको hard disk को select करना है और उसके बाद hard disk के अंदर जहां भी आपको copy करना है चलिए मैं यहां पर बाहरी copy कर देता हूँ तो यहां पर simply आपको करना क्या है किसी भी एक फाल्डर को select करके रखना है याने कि किसी भी एक file को select करना है और उसके बाद आपको यह सारे option शो होँगे अब simply आपको करना क्या है यहाँ पर pasteier का एक from the option होगा तो simply आपको pasteier पर click करना है और जैसी दोस्तों आप pasteier पर click करते हैं यहां आपके सामने जो हमने file select की ती वो यहां पर copy हो गई. चलिके अब बात करने कि इसको डिलेट कर सकते हैं तो simply आपको delete करने के लिए इसको press करके रखना होगा and उसके बाद यहां से delete का option आपके सामने आ जायगा. तो simply आपको करने का यहां सब्केट आपर इपमें अपने हाड़ इस का जो भी डिटा है उसको प्लें रही और कर सकते हैं यहांड़ सकते हैं यहांपर तो दोस्तों काफी स्यादा आधा आंसा यां पर आपको हैं ओस्कोझे नीए माइं आपने प्लेया और आप आपको सॉंग हैं तो यह काफी ज़दा बड़ी है ट्रिक्स है और जिसकी जरीए से आप जो बड़े एजली अपने हार डिस्क को अपने फॉन के अंदर एकसेस कर सकते हैं तो दोस्तो यह काफी ज़दा आसान था चली दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि किस तरह से आपको अपनी hard disk को अपने phone से disconnect करना है यानि किस तरह से unmount करना है तो simply आपको करने क्या है यहाँ back आना है और back आने के बाद आपको जो पहले बाला software है EXFAT के नाम से आपको simply इसे on करना है और जसी इसे आप on करते हैं तो यह हमेशा एक बात याद रखनी है कि आपको अपनी hard disk को हमेशा unmount करके ही निकालना है नहीं तो आपके hard disk के खराब होने के chance बढ़ जाएंगे अगर आप डिरेक्ट अपनी hard disk को निकाल देते हैं अपने phone के अंदर से दोस्तों इस तरह से मैंने आज की वीडियो में आपको बत पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब परना बिल्कूल नपूने तो चलिए फिलाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं मिलते हैं ऐसी एक और मज़ि प्यादर वीडियो के साथ